नमस्कार स्वागत है आप सभी का डीडी नियूज के इस खास पुलेट इन एक्सप्रेस 100 में मैं हूँ चंदर शेखर जोशी यहां हम आपके लिए लेकर आते हैं राचनीती, मनोरंजन, देश, दुनिया, खेल और व्यापार जगत की सभी बड़ी खबरों को एक्सप्रेस यानि फटा फट अंदाज में तो आईए शुरुआत करते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अपनी दो दिवसीय यात्रा पर ब्रूर्णवई दारुस सलाम पहुँच गए ये किसी भी भारतिय प्रधान मंत्री की पहली दुपक्षिय यात्रा है ये एरपोर्ट पर क्राउन प्रिंस हाजी यल मुत्तादी बिल्ला ने अगवानी की एरपोर्ट पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का आपचारिक स्वागत किया गया गार्ड ओफ ओनर का निरिक्षन करने के बाद प्रधान मंत्री का काफिला होटल पहुँचा वहां मौजूद प्रवासी भारतियों की गर्म जोशी देखने लायक थी बड़ी संख्याम में मौजूद लोगों के अभिवादन को प्रधानमंत्री ने स्विकार किया ब्रुनई दारुस्सलाम की राजधानी बंदर सेरी बेगावन में मौजूद भारतिय उच्चायोग की बनी नई इमारत का उद्गाटन प्रधानमंत्री मोदी ने किया ये वास्तुकला की दिरिष्टी से दुनिया भर में मौजूद बेहतरीन भारतिय उच्चायोगों दूतावासों में से एक है इसे पारंपर एक भारतिय शैली में तयार किया गिया है इसका निर्माण 300 लोगों की क्षमता वाले एक बहुत देशी हौल के साथ किया गिया है प्रवासी भारतिय दुतावास में भी बड़ी संख्या में पहुँचकर प्रधानमंत्री मोदी का स्वागत किया बुरुनई यात्रा के पहले दिन प्रधानमंत्री ने एतिहासिक सुल्तान उमर अली सैफुद्दीन मस्जित का दोरा किया मस्जित का नाम ब्रूने के वर्तमान सुल्टान के पिता और उनके पूरुवर्ती सुल्टान उमर अली सैफुद्दीन के नाम पर रखा गिया है मुगल वास्तुकला से प्रभावित इस्भाव्य मस्जित के निर्माण में चार साल लगे थे और ये साल 1958 में बन कर तयार हुई थी प्रधानमंत्री बुधवार को सुल्टान हाजी हसनल भोलकिया से दुपक्षिय मुलाकात करेंगे पशिमंगाल विधानसवा ने महिला सुरक्षा से जुड़े महतुपूर्ण बिल को मन्जूरी दे दी है अपराजिता महिला यों बाल पशिमंगाल आपरादिक कानून संशोधन विध्यक का भाज़िपा ने भी समर्थन किया पशिमंगाल में इस बिल में रेप से जुड़ी घटनाओं में शामिल अपरादियों को तेजी से कड़ी सज़ा देने का प्रावधान है बलातकार की घटनाओं में पिडिता की मौत जैसे मामलों में दस दिन के अंदर मौत की सज़ा का प्रावधान किया गिया है कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज में ट्रैनी डॉक्टर के रेप और हत्या मामले के बाद पशिमंगाल की सरकार बुरी तरह घिर गई है माना जा रहा है कि भारी जनाक रोश के दबाव में बंगाल सरकार ने ये विधेयक लाने का निर्णाई किया महिला डॉक्टर के रेप मडर मामले को लेकर बंगाल में डॉक्टरों की हरताल जारी है कोलकाता से लेकर सिली गूरी तक कारी करताओं का प्रदर्शन हो रहा है प्रदर्शन कारियों ने कहा कि जब तक कोलकाता के पुलिस कमेशनर इस्तिफा नहीं दे देते तब तक विरोध प्रदर्शन जारी रहेगा BJP के राश्ट्री ये प्रवक्ता सुधानशू त्रुवेदी ने ममता सरकार को घिरते हुए कहा कि तीन साल में BJP की महीला कारी करताओं के साथ जो घटनाय घटी हैं ममता सरकार ने क्या किया फास्ट कोर्ट में कितने अपराधियों को सज़ा दिल वाई पशिमंगाल सांस्किर्ति के हम साहितिक मंच और पशिमंगाल विधान सभा में विपक्ष के नेता सुबेंदू अधिकारी ने आरजी कर मेडिकल कॉलेज ये हम अस्पताल की घटना के खिलाब विरोध प्रदर्शन किया उन्होंने ममतब अनरजी से अपना पच छोड़ने की मांग की केंद्रिय ग्रह मंतराले ने सुप्रिम कोर्ट में अरजी दाखिल कर आरोप लगाया है कि कॉलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल की सुरक्षा में तैनाथ CISF के जवानों को राजी सरकार की ओर से रहने की उचित व्योस्था और बुनियादी सुईधायन नहीं मिल पा रही है याचिका में कहा गिया है कि जवान फिलाल CISF यूनिट SMP कॉलकाता में रहने को मजबूर है जहां से हॉस्पिटल जाने में ही खरीब एक घंटे का वक्त लग जाता है राष्टरपती द्रोपदी मुर्मु ने महराष्टर पिधान परिशत के शतापदी वर्ष यसमारों को संबोधित किया राश्ट्रपती द्रोपदी मुर्मु ने मुंबई में चैत्य भूमी पर बाबा साहे बंबेटकर को श्रधान जली भी अर्पित की राश्ट्रपती द्रोपदी मुर्मु पुणे में सिंबियोसिस इंटरनेशनल डीम्ड युनिवर्सिटी के 21 में दीक्षान समारो में भी शामिल हुई राश्ट्रपती ने इस मौके पर कहा नारी शक्ति का विकास देश के लिए गर्व की बात है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने भाजपा सदस्ता अभियान के तहट पार्टी की अपनी प्राथमिक सदस्ता को नवीनी किरित कराया पी-म ने सोशल मीडिया प्लेटफोर्म एक्स पर इसकी जानकारी देते हुए लिखा कि भाजपा कारिकरता के इंद्रित पार्टी है जिसका आदर्श वाक्य है भारत प्राथम राजिस्तान में बी-जे-पी का सदस्ता अभियान शुरू हो चुका है मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने अभियान की शुरुआत की भाजपा प्रदेश में सवा करोड सदस्यों को पार्टी परिवार का सदस्य बनाएगी भाजपा के सदस्यता अभियान दूसरे दिन उत्तर प्रदेश में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष श्री भूपेंद्र सिंग चौधरी द्वारा लखनव के विश्व शुरहिया सभागार में मुख्यमंत्री योगी आदितिनात को पार्टी की सदस्यता दिलवाई गई उत्राखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंग्धामी ने देहरादून इस्तित भाजपा प्रदेश कार्याले में भाजपा सदस्यता अभियान में हिस्सा लिया इस मौके पर सीएम ने कहा कि सदस्यता अभियान हमारा संगठन पर वभी है बारतिये जनिता पार्टी के सदस्ता अभ्यान के दूसरे दिन गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोव सावंत और प्रदेश अध्यक्ष्य सदानन तनावडे और केंद्रिय मंत्री श्रीपत नाइक समेथ कई कारिकरताओं ने सदस्ता ली गोवा के मुख्यमंत्री प्रमो सावन ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि गोवा के 50 फीसदी मद्दाता भाजपा के प्राथमिक सदस्य के रूप में जुड़ेंगे और हम कारीकरताओं के प्रयास से अपना लक्ष जरूर पूरा करेंगे तिर्कुरा में वीजेपी का सदस्यता अभियान शुरू हो चुका है मुख्यमंत्री मानिक साह ने अभियान की शुरूआत की सदस्यता अभियान को लेकर उन्होंने बताया कि अकेले तिर्कुरा में 12 लाक लोगों को सदस्य बनाने का लक्ष रखा गिया है आंध्र प्रदेश के विजय वाड़ा में बाड से जन जीवन बूरी तरह प्रभावित हुआ है क्रिश्ना नदी के आसपास के क्षेत्र बाड से सरवाधिक प्रभावित हैं कुछक शेत्रों में जलिस्तर में अभूत पूर्व बहुत तरी होने से भारिक शेती हुई है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबावु नाइडू स्वयम रहात और बचावकारियों पर निगरानी रख रहे हैं सरकार ने अस्थाई शिविर इस्थापित किये हैं और फीडित परिवारों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए ततकाल सहयता प्रदान की जा रही है विजय वाड़ा में बाड प्रभावित अक्षेत्रों में एंडी रफ की टीम रेस्क्यू में जूटी है अंडी रफ की टीम ड्रोन और हेलिकॉप्टर के जरिये दूध पानी विस्कुप जैसी खाज्य सामगरी बाड प्रभावित इलाकों में पहुँचा रही है आंध्र प्रदेश और तिलंगाना में भारी वारिश की वज़े से कुछ जिलों में बाड जैसे हालात पैदा हो गए हैं अंडी रफ के डी आई जी महसिन शाहिदी ने बताये कि अब तक 5000 लोगों को बचाय जा चुका है आंध्र प्रदेश के विजयवाडा क्षेत्र में लगातार हो रही बारिश के कारण विजयवाडा के प्रकाशम बैराज में जल इस्तर भढ़ गया है भारी बारिश के कारण क्रिश्ना नदी पर बने प्रकाशम बैराज में पानी का प्रवाह बढ़ गया राजिस्तान के कई भागों में तेज बारिश का दोर जारी है उदैपूर के कई हिस्सों में भारी बारिश की वज़े से कई जगों पर पानी भर गया बारिश के कारण नदी और नाले उफान पर है महराष्ट्र में भारी बारिश के कारण जामनेर तालुका में वागूर नदी खत्रे के निशान से उपर बह रही है नदी का जलिस्तर बढ़ने से निचले इलाकों में बाड का खत्राप बढ़ गया है तिलंगाना के खंबम में भारी बारिश के कारण करुणा गिरी गाउं में बाड जैसे इस्तिटूट पन्न हो गई है बाड का पानी गाउं में घुस जाने से आम जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है तिलंगाना में भारी बारिश से जुड़ी घटनाओं में अब तक 16 लोगों के मौत हो गई है और कई लोगों के बह जाने के आशनका है राजी भर में 110 राहत तश्विर लगाए गए और 4000 से अधिक बाड पीडितों को सुरक्षित इस्तान पर विस्तावित किया गया है गुजरात के वलसाड और भरूज के कई लाकों में भारी बारिश हुई है भारी बारिश से कई जगों पर जल भरा हो गया जिससे यातायात प्रभावित हुआ है हिमाचल प्रदेश इन दिनों आर्थिक संकट से जूज रहा है इस मामले में नेता विपक्ष जैराम ठाकुर की अगवाई में भारतिय जनता पार्टी के विधायक दल ने राजजिपाल शिव प्रताप शुकला से मुलाकात की विपक्ष ने प्रदेश के वित्तिय हालातों और विधानसबा ध्यक्ष के सदन के भीतर के रवये को लेकर राजजिपाल को ग्यापन स्वापा जैराम ठाकुर्दे हिमाचल प्रदेश में वित्तिय असंकट को लेकर कॉंग्रेस पार्टी को घेरा उन्होंने कहा कि राजिपाल से निवेदन किया कि प्रदेश की वर्तमान परिस्तितियां विशेश कर आर्थिक स्तिति को देखते हुए उचित कारवाई की जाए हिमाचल प्रदेश में वित्तिय संकट को लेकर शिमला में सचीवाले करमचारी संग के अध्यक्ष संजीव शर्मा ने करमचारियों को वेतन न मिलने पर निराशा जताई है उन्होंने कहा कि ऐसा पहली बार हुआ है कि तीन सितंबर है और करमचारियों को वेतन नहीं मिला है दिली में एंसीसी का अखिल भारतिय थलसैनिक शिविर दोजार चौबीस शुरू हो गया है इस शिविर का मेजर जर्नल सिधार्थ चावला ने उद्गाटन किया दिली केंट में चल रहे हैं इस शिविर में देश भर से चैनित करीब 1550 केड़ेट हिस्सा ले रहे हैं शिविर में निशानेवाजी, मैप रीडिंग, टैंट गाड़ने समेथ बाधा दोड जैसी कई प्रतियोगिताएं आयोजित की जाएंगे केंद्री एश्रा में उम्रोजगार मंत्री मंसुक मांडविया ने इंप्लाइट लिंक इंसेंटिव स्कीम को लागू करने सम्मंदी समिक्षा बैठक की इस दोरान विभिन नियुकता संगों के प्रतिनिधी शामिल हुए नई दिल्ली में आयोजित इस बैठक में इलाई योजणा का निर्बाद कार्यान में सुनिश्चित करने पर विचार विमर्श हुआ इलाई योजणा से दो लाग करोड के निवेश के साथ दो करोड नौकरी के अवसर पैदा होने के उम्मीद है रक्षा मंतरी राजना सिंग की अधिक्षता में रक्षा अधिक्रहन परिशद डी ए सी ने एक लाग चवालीस हजार साथ सो सोलह करोड रूपे की राशी के दस पूझी अधिक्रहन प्रस्ताओं को मंजूरी दी है भारती हैसेना के टैंक बेड़े के आधुनी की करण के लिए फूचर रेडी कॉमबाट विकल्स एफ आर सी वी की खरीद के प्रस्ताओं को भी मंजूरी दी गई है दिल्ली शराब नीती से जुड़े सी वी आई के मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की न्याई कि राशत की अवधी राउज यविन्यू कोर्ट ने 11 सितंबर तक बढ़ा दी है आपकारी नीती मामले में अरविंद केजरीवाल के खिलाब सी वी आई की ओर से दाखिल चार शीट पर राउज यविन्यू कोर्ट ने संग्यान लिया कोर्ट ने केजरीवाल की पेशी के लिए प्रोड़क्शन वारंट जारी किया उस दिन के जरीवाल वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये पेश होंगे अगली सुनवाई 11 सितंबर को होगी विशुबैंक ने किर्शीक शेत्र और ग्रामीन मांग में सुधार के दम पर चालू वितवर्ष 2024-25 में भारती अर्थ व्योस्ता की व्रिधिदर 7 फिसदी रहने का अनुमाल लगाया है विशुबैंक ने इससे पहले जून में अनुमाल लगाया था कि भारत की व्रिधिदर 6.6 प्रतिशत रहेगी विशुबैंक की मंगलवार को जारी रिपोर्ट में कहा गिया है कि चुनोती पून वैशुट महाल के बावजूत भारत की व्रिधिदर मजबूत बनी हुई है विशुबैंक की ओर से कहा गिया है कि मौनसून और निजी खपत में सुधार के दम पर भारत के जीडीपी के पूर्वानुमान को संशोधित किया गिया है एक चोटा सब्रेक शादी का किचिन महके जहाँ कोल्डी किचिन किंग मसाले हो वहाँ अरे रिशी आज स्कूल नहीं गए तीन महिने से फीज नहीं भर पाई तो निकाल दिया स्कूल ने कहीं आपके बाद आपके बच्चों के सपने ना टूट जाए आज ही लीजिए पॉलसी बजार पे दो करोड का टॉम लाइफ इंशॉरंस सिर्फ 690 रुपए महिने से शुरू स्वागत है आपका ब्रेक के बाद और आएए अप खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं भारतीय शेर बाज़ार मंगलवार के कारुवारी सत्र में सपाट बंद हुआ बाज़ार के सभी सुचकांकों ने एक सीमित दाइरे में कारुवार किया कारुवार के अंत में सेंसेक्स चार अंक की मामूली गिरावट के साथ 82,555 पर बंद हुआ वहीं निफ्टी में मामूली एक अंक चड़कर 25,289 पर निफ्टी बंद हुआ सपाट कारुवार के बाद भी बाज़ार का रूचान सकारात्मक था निफ्टी फिन सर्विस, निफ्टी फार्मा और निफ्टी फ्राइविट बंक सबसे ज्यादा बढ़ने वाले इंडेक्स थे मंगलवार को सोने और चांदी में मामूली गिरावट देखने को मिली है जहां सोना 89 रूपे सस्ता होकर 71,474 प्रती 10 ग्राम पर वहीं चांदी 250 रूपे गिरकर 84,258 पर ट्रेट कर रहा है एक लाख रूपे और उससे उपर के स्मार्टफोन की विक्री में साल दर साल वर्ष की पहली तिमाही में 20 प्रतिशत और दूसरी तिमाही में 10 प्रतिशत की ब्रिद्धी हुई है इस साल की पहली चमाई में एक लाक रुपे और उससे उपर के सेग्मेंट की बाजार हिस्सेदारी एक प्रतिशस से कुछ अधिक रही भारती ये दूर संचार नियामक प्राधिकरन ट्राई के निर्देशों पर सेवा प्रदाताओं ने इस पैमिंग के लिए दूर संचार संसादनों के दूरुपियों के खिलाब सक्त कदम उठाते हुए 50 से अधिक संस्ताओं को ब्लेक लिस्ट कर दिया है बढ़ती आय और वैश्विक संस्कृतियों के प्रती अधिक जागरुपता से पिसले एक साल में दो या अधिक विदेश यात्राएं करने वाले भारतियों की संख्या में 32 प्रतिशत का इजाफ़ा हुआ है अंतराष्टिय इस तर पर कच्चे तेल की कीमतों में लगातार तीब्र गिरावट जारी रहने के बावजूद घरेलू इस तर पर पेट्रॉल और डीजल के दाम यथावत रहे जिस से दिल्ली में पेट्रॉल 94.72 रुपे प्रति लीटर और डीजल 87.62 रुपे प्रति लीटर पर रहा गाज़ा में शनिवार को मिर्त पाए गए छे इसराइली बंदकों को वापस लाने में नाकाम रहने पर प्रधान मंतरी भिन्यामिन नेतनियाहू ने इसराइली जनता से माफी मागी है उधर हमास ने चेतावनी दी है कि अगर युद्धुराम पर समझोता नहीं हुआ तो अन्याबंदकों को भी नुकसान पहुँचाया जाएगा नेतनियाहू का ये बयान ऐसे समय में आया है जब समझोता वारता को अंजाम देने के उनके तरीके को लेकर इसराइल में दूसरी रात भी विरोध प्रधर्शन जारी रहे दूसरी और अंतराष्ट्रिय इस तर पर भी दबाव बढ़ रहा है क्योंकि ब्रिटिन ने ये कहते हुए इसराइल को और हतियार देने पर रोक लगा दी है कि उनका इस्तेमाल अंतराष्ट्रिय खानून के उल्लंगन के लिए हो सकता है अमेरिकी राष्ट्रपती जो बाइडन ने इसराइल के प्रधान मंत्री बेनियमिन नेतिनियाहू पर निशाना साधा है उन्होंने कहा है कि वो युद्ध को रोकने और बंधकों के रिहाई के प्रस्तावों पर ज्यादा अमल नहीं कर रहे है मध्य उक्रेन का पोल्टावा रूस के भीशन हमले का शिकार हुआ हमले में एक सैन्य शिक्षन संस्तान और अस्पताल को निशाना बनाये गया इस हमले में 41 लोगों की मौत हो गई है जबकि 180 अन्य घायल हुए है प्राश्ट्रपती बोलदुमीर जनलेस्की ने बताया कि दो बैलेस्टिक मिसाइलों ने लक्ष को निशाना बनाया उन्होंने हमले की परिस्तितियों की फूर्ण और त्वरिच जाँच के आदेश दिये हैं रहात और बचाव तुरंत घटना इस्तल पर पहुंचा कर काम रहात और बचाव बने शुरू किया पूल्टावा रूसी सीमा से लगभग 120 किलोमेटर दूर है हलाकि शहर नियमे त्रूप से मिसाइल हमलों का निशाना बनता रहा है इस तरह का हमला पहले कभी नहीं हुआ था तीन लाग की आबादी वाला ये शहर रूसी हमले के बाद से बड़ी संख्या में शरणार्थियों का घर बन गिया है माना जा रहा है कि हमले इसकंदर M मिसाइल का इस्तेमाल हमले में किया गया इसकी मारक शमता 500 किलोमेटर है रूसी मिसाइलों और ड्रोन ने इसके अलावा जापरोईजे और निप्रो में भी कहर बरपाया है जापरोईजे हमले में दो लोगों और निप्रो में एक ब्यक्ति की मौत हो गई है रेलवे के बुनियादी धांचे और चेरनी हाईब में एक उर्जा इस्तायंतर को भी निशाना बनाया गया यूक्रेन के मुताबिक जापरोईजे पर पिसले दिन 313 हमले हुए और 11 बस्तियों पर गोलाबारी की घटनाय हुई जिससे कई इमारतों को लुक्सान पहुँचा हलाकि यूक्रेन ने 35 में 27 ड्रोन को मार गिराने का दावा किया इस भी सहिंतराष्ट की परमानु निगरानी एजेंसी IAEA के प्रमुक राफिल ग्रोसी ने कीव में यूक्रेनी उर्जा अधिकारियों से मुलाकात की IAEA प्रमुक युद्धकालीन परमानु दुर्गटना को रोकने के मद्यनेजर जापुरिजिया परमानु सहिंतर का दोरा कर रहे है अमेरिका और बेनेजोयला के बीच लगातार तनाव बढ़ता जा रहा है अब अमेरिकी सरकार ने बेनेजोयला के राष्ट्रपती निकोलस मादुरो के निजी विमान को जब्द कर लिया वाइट हाउस के अधिकारियों ने कहा है कि बाइडन प्रशासन मादुरों पर हालिया राष्ट्रपती चुनाव के नतीजों में कथि धादली करने को लेकर दवाव बनाने की कोशिश कर रहा है दरहसल वेनेजोला में अधिकारी विमान को रख रखाओ के लिए डॉमेनिकन गंडराजी लेकर आये थे अमेरिका ने नियाएक चैनलों के माध्यम से इसकी जब्ती के लिए अनुरोद किया थे एटोनी जनरल मेरिक गार्लाइन ने कहा नियाएवी भाग ने एक विमान जब्त किया है जिसे लेकर हमारा आरोप है कि इसे एक शेल कंपनी के जरीए हवेद रूप से 1.3 करोड डॉलर में खरीदा गिया विनेजुला ने विमान जब्त होने की बात कबूलते हुए अमेरिकी सरकार के इस कदम को डखैती करार दिया राष्ट्रपती मादुरों पर सवाल उठाने वाले गोंजालेज की मुश्किलें बढ़ गई हैं अदालत ने गोंजालेज के खिलाफ गिरफतारी वारंट चारी कर दिया है कॉंगो के ग्रह मंत्री ने कहा कि सौमबार तड़के खिंशासा में मकाला जेल से भागने की कोशिश कर रहे 24 कैदियों को चेतावनी देने के बाद गोली मार दी गई पंद्रह सौ लोगों की क्शमता वाली कॉंगो की मुखे जेल मकाला में 12,000 से ज्यादा कैदियों को रखा गिया था इंग्लिश चैनल में प्रवासियों से भरी नाव पल्टी कम से कम बारह की मौत पचास से अधिक लोगों को बचाये गया बिटिन की विदेश मंत्री ने घटना को दुखत बता प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने पेरिस पेरालंपिक में पदक जीतने वाले भारतिये खिलाडियों योगेश कतुनिया सुमित अंतिल शीतल देवी और राकेश कुमार से फोन पर बात की पेरिस पेरालंपिक में भारत की शूटर अवनी लेखरा दूसरा मेडल जीतने से चूप गई अवनी लेखरा पचास मीटर राइफल थ्री पोजिशन के फाइनल में पांचों इस्तान पर रही भारतीय महिला शॉट पुट खिलाडी भागिशरी एम जादाओ पेरिस पेरालंपिक 2024 खिलो में महिलाओं की शॉट पुट एफ-34 इस परधा के फाइनल में पदक से चूप गए भारतीय पुरुश होकी टीम एशियन चेंपियंस ट्रॉफी में भाग लेने के लिए चीन के लिए रवाना हो गए एशियन चेंपियंस ट्रॉफी में भारत अपने अभियान की शुरुआत 8 सितंबर को मेजबान चीन के खिलाप करेगा होकी टीम के कप्तान हर्मन प्रीज सिंग ने कहा पेरिस ओलंपिक के बाद मिले छोटे ब्रेक काप फाइदा मिला नई उर्जा और नए जोश के साथ तयार है होकी टीम जर्मनी में चल रही दूसरी विश्व बधिर निशानेवाजी चेंपियन्शिप में भारती अदल का शांदार प्रदर्शन जारी दस मीटर एर राइफल मिक्स टीम में जीता स्वान पदक नताशा जोशी और मोहमद वानिया की जोडी ने इसी इस परदा का रज़त पदक जीतने में सफल तहासिल की पेरिस पैरालंपिक में बिटेन की तीरंदा जोडी ग्रिन हैम और साथी नाथन मैक्वीन ने मिश्रिट टीम कंपाउंड में स्वान पदक जीता आल राउंडर नाथन स्मित और जोश क्लाक सन को पहली बार न्यूजिलैंड के केंद्री अनुबंध में शामिल किया गया है इन दोनों युवा खिलाडियों ने केंद्री अनुबंध पाने वाले क्रिकेटर्स की 20 सदसीय सूची में डेवन कॉनवे और फिन एलन की जगह ली है प्रो कवर्डी लीग का सीजन 11 हैदराबाद में 18 अक्टूबर को शुरू होगा सिधार्त भोरुका इंग्लिश चैनल को अकेले तैर कर पार करने वाले सबसे उम्रदराज भारती अबन गये है वेब सीरीज आईसी 814 से जुड़े विवात के बाद नेट्फलिक्स ने बड़ी घोशना की है अब डिस्क्लेमर 1999 के विमान अपरहण में शामिल अपरहण करताओं के असली नाम शामिल कर दिये गए है लापता लेडीज की हिट जोड़ी, स्पर्ष, श्रिवास्तव और प्रतिभार रांटा एक बार फिर साथ दिखेंगे इस बार वोए एक म्यूजिक वीडियो सच्चावाला प्यार में नज़र आएंगे तीन मिनट बरतिस सेकेंड के सच्चावाला प्यार के इस म्यूजिक वीडियो की शूटिंग लदाक की मनमोहत वादियों में की गई है लंबे इंतजार के बाद आखिरकार द बकिंगम मडर्स का ट्रेलर रिलीज हो गया है मुकेश भट की आशी की तू ही आशी की और तू ही आशी की है टाइटल पर दिल्ली हाइकोप ने रोक लगाई है अनेना पांडे की वेब सीरीज कॉल मी बे की रिलीज में बस तीन दिन बचे है प्रोडूसर सुनिल बोहरा और राइटर अखिलेश जैस्वाल बारह साल बाद प्रोजेक्ट के लिए साथ आएगगग इस तरी दो फिल्म सबसे ज्यादा कमाई करने वाली तेरहमी इंडियन फिल्म बन गई है तो एक्सप्रेस न्यूज में फिलाहल इतना ही आप हमारी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए नमस्कार झाल